शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगविर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव त्वमेव सर्वं मम देव देव। संस्कृत शौर्यम इस समूह से संबद्ध सभी विद्वद्गण, सभी शास्त्र प्रेमीगण, सभी शास्त्र जिज्ञासुगण एवं संस्कृत शौर्यम इस समूह के संस्थापक तथा प्रबंधकगण, आप सबको प्रणाम करते हुए, साधुवाद करते हुए आज के ज्ञान सत्र को प्रारंभ कर रहे हैं। पूर्व दिन हम लोगों ने सप्तमी विभक्ति के अध्ययन के क्रम पर स्वामी स्वराधिपति दायाद साक्षी प्रतिभू प्रसूतैश्च इस सूत्र तक अध्ययन हम लोगों ने किया था। उसके आगे आज हम लोग अध्ययन करेंगे। जैसा हमने आप सबको बतलाया था, यह सूत्र जो है, यह उपपद विभक्ति का विधान करने वाला सूत्र है। उसी तरह से द्वितीय सूत्र आपके सामने उपस्थित हो रहा है। आयुक्त कुशलाभ्याम चा सेवायाम। आभ्याम योगे षष्ठी सप्तम्यौस्तः तात्पर्यर्थे। ये सूत्र कह रहा है कि आयुक्त और कुशल शब्द के योग में विद्यमान जो प्रातिपदिक, उससे आसेवा अर्थ में षष्ठी और सप्तमी का नियमन होता है। तो प्रश्न ये होता है कि यहाँ पर ये बोल रहे हैं सूत्र में आसेवायम और वृत्ति में तात्पर्यार्थे, ऐसा बोल रहे हैं। इन दोनों का मतलब क्या है? ये तात आसेवा का तात्पर्य क्या है या यहाँ जो तात्पर्य अर्थ है वो क्या है, इस पर थोड़ा सा हम लोग विचार करते हैं। यहाँ दो शब्द आए हुए हैं, आयुक्त और कुशल। आयुक्त का क्या अर्थ है ये तो मूल कारण ही बता दिया। आयुक्त व्यापारिता, आंग पूर्वक युज धातु से अक्ता प्रत्यय होकर के आयुक्त शब्द बना हुआ है, जिसका व्यापारिता अर्थ होता है। व्यापारित अर्थात उसमें प्रवर्तित। और कुशल शब्द का अर्थ होता है आपका जो है, उसमें कुशल शब्द के कई अर्थ होते हैं। कुशल शब्द का अर्थ जो है वह क्षेम अर्थ भी होता है, पुण्य अर्थ होता है। अमरकोश में लिखा हुआ है कुशलम क्षेम पुण्ययो हो, और पर्याप्त अर्थ में भी होता है, अभिज्ञ अर्थ में ही होता है। तो यहाँ जो है अभिज्ञ अर्थ में ये प्रयुक्त है कुशल, आयुक्ता कुशलो वा हरिपूजन हरिपूजने वा। और आसेवा का अर्थ है यहाँ पर तात्पर्यार्थ, या जिसको आप एक शब्द से कह सकते हैं औत्सुक्य। तो तात्पर्य अर्थ है अर्थात औत्सुक्य अर्थ है, ये आसेवा शब्द का यहाँ अर्थ होता है। प्रयोग इसका आया हुआ है आयुक्ता कुशलो वा हरिपूजने हरिपूजनस्य वा। जब षष्ठी विभक्ति का नियमन हो तो हरिपूजनस्य, जब सप्तमी का होता तो हरिपूजने। यद्यपि सूत्र की वृत्ति में आभ्याम योगे षष्ठी सप्तम्यौ ऐसा कहा है, पहले षष्ठी विभक्ति का नियमन होता, बाद में सप्तमी का। किंतु यहाँ जो प्रयोग है, उदाहरण है, वह हरिपूजने हरिपूजन, मतलब पहले सप्तमी विभक्ति का नियमन फिर षष्ठी विभक्ति का नियमन किया गया है। तो ये इसका तात्पर्य क्या है। और यहाँ आयुत कुशलाभ्याम इस सूत्र में, आयुत कुशलाभ्याम चा सेवाएं इस सूत्र में, ये षष्ठी और सप्तमी दोनों विभक्ति का जो अनुवर्तन हुआ किस सूत्र से हुआ है, तो इन दोनों पर हम लोग विचार करते हैं कि इनका स्वरूप कहाँ से आया, कैसे का इसका ज्ञान हुआ और अर्थ इसका कैसे बनता है। क्योंकि बिना जब तक दोनों का विचार ना हो तब तक वहां स्थिति बनती नहीं है।
यद्यपि षष्ठी चानादरे सूत्र से ही ये स्थिति बन रही है। षष्ठी चानादरे से ये षष्ठी विभक्ति का नियमन करता है, चकारात सप्तमी विभक्ति का नियमन करता है। और उसी षष्ठी चानादरे सूत्र से षष्ठी और सप्तमी का अनुवर्तन चला रहा है, स्वामी सुराधिपति दायद साक्षी प्रतिभू प्रसूत में, और उसी से यहाँ पर आयुक्त कुशलाभ्याम चा सेवायाम, और इसी से अभी और आगे जाएगा यतश्च निर्धारणम, यहाँ तक उसका स्वरूप अवश्य जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर षष्ठी चानादरे सूत्र से षष्ठी का और चकारात सप्तमी की सप्तमी व्यक्ति का जो है अनुवृत्ति हो रही है। इसलिए यहाँ पर भी आयुत और कुशल के योग में विद्यमान जो प्रातिपदिक, उसे षष्ठी और सप्तमी का दोनों का नियमन होता तात्पर्य अर्थ या जिसको हम औत्सुक्य अर्थ कर देते हैं उस अर्थ में। आसेवायाम किम? आयुक्त गौह शकटे। यहाँ पर ईशत अर्थ है इसका, आ का। पूर्णतया उसका नहीं है, इसलिए यहाँ पर आसेवा नहीं हुआ। आसेवा न होने के कारण यहाँ पर केवल सप्तमी व्यक्ति का नियमन हुआ, षष्ठी व्यक्ति का नियमन नहीं हुआ। यतश्च निर्धारणम, जाति गुण क्रिया संज्ञा भी समुदायात एक देशस्य पृथक्करणम निर्धारणम यतः ततः षष्ठी सप्तमी अवस्था। जाति, गुण और क्रिया तथा संज्ञा चार चीज़ें हैं। जाति के द्वारा, गुण के द्वारा, क्रिया के द्वारा और संज्ञा के द्वारा। इनके द्वारा समुदाय एक देश से प्रथम करणम। समुदाय से किसी एक अवयव का एक भाग का जो उसका पृथककरण है, उसी कहते हैं निर्धारण। और वो जो यहाँ पर जो समुदायवाची जो शब्द है, उस समुदायवाची शब्द से इसलिए लिखा जाति गुण क्रिया संग यस्मात् समुदायात एक देश पृथकरण। तो समुदाय से जहाँ एक देश का पृथककरण हो तत्समुदायवाची जो शब्द है, उसे षष्ठी सप्तमी होगी। ये नहीं कि जातिवाची, गुणवाची, क्रियावाची, संज्ञावाची शब्द से होगी। अपितु यहाँ जो है समुदाय, जिसका भी समुदाय होगा, उसके समुदाय की से वहाँ पर षष्ठी और सप्तमी व्यक्ति का नियमन होगा। यथा नृणाम नृषुवा ब्राह्मणा श्रेष्ठ।
तो यहाँ नृ समुदाय नृ समुदाय से ब्राह्मण को पृथक किया जा रहा है। किस आधार पर? जाति के आधार पर। जाति से। इसलिए यहाँ पर समुदायवाची जो शब्द नृ है, उसे यहाँ पर षष्ठी और सप्तमी व्यक्ति का नियमन होगा। जब षष्ठी का नियमन होगा तो नृणाम, जब सप्तमी का नियमन होगा तो नृषु ये होगा प्रयोग। दूसरा उदाहरण है गवाम गोशुवा कृष्णा बहुक्षीरा। यहाँ गुण के द्वारा हो रहा है। कृष्णा, कृष्ण गुण विशिष्ट, कृष्ण रूपवाती या गौहु स बहुक्षीर भवती। तो यहाँ गुण के द्वारा निर्धारण कर किया जा रहा है और समुदायवाचक शब्द यहाँ पर गो है। इसलिए गो से यहाँ पर षष्ठी और सप्तमी व्यक्ति का नियमन होता है। इसी प्रकार गच्छताम गच्छत्सुवा धावन शीघ्र। यहाँ जो गच्छत है, ये क्या है? क्रिया है। तो समुदायवाचक क्रिया से यहाँ पर धावन क्रिया की श्रेष्ठता बताई रही है। तो यहाँ गच्छताम गच्छत सुबह धावन शीघ्र इस स्थल में समुदायवाची शब्द कौन है? गच्छत। गच्छत समुदायवाची शब्द है। गच्छत नाम गमनशीला है संति। तेषु धावन शीघ्र, तेषु यह धावती स शीघ्र गच्छति। तो यहाँ इस स्थल में जो क्रिया, जो शब्द है, समुदायवाची शब्द है, वो गच्छत शब्द है। इसलिए उसे षष्ठी व्यक्ति हो गई तो गच्छताम, सप्तमी हो गई तो गच्छत सुबना। और यहाँ पर क्रियावाची शब्द है जिसके द्वारा निर्धारण किया जा रहा है, धावन शब्द है। तो यहाँ पर समुदायवाची शब्द से षष्ठी होने से गच्छताम गच्छा सुबह धावन शीघ्र ऐसा होता है। इसी प्रकार संज्ञा शब्द छात्राणाम छात्रेषु व मैत्र पटु। यह मैत्र जो है, वो छात्र की संज्ञा है। तो छात्राणाम छात्रेषु व मैत्र पटु में यहाँ पर समुदायवाचक शब्द जो छात्र उसे षष्ठी और सप्तमी का नियमन होता है, जिससे यहाँ पर यहाँ भी क्या है ये? संज्ञावाची शब्द से निर्धारण करा है। यहाँ मैत्र शब्द जो है संज्ञावाची, उसे निर्धारण हो रहा है। इसलिए भी यहाँ पर षष्ठी व्यक्ति का नियमन होता है। विभक्त विपंचमी विभक्ते। अब ये सूत्र कह रहा है कि विभाग विभक्त। विभाग का मतलब विभाग का मतलब विभक्त करना। तो निर्धार्य मानस यत्र विभाग अर्थात भेद एवं तत्र पंचमी स्यात्। जहाँ पर निर्धार्यमाण का भेद बतलाना आवश्यक हो, यथा माथुरा पाटलिक पुत्र के आढ्यतरा है। तो कस्मात आढ्यतरा है केभ्य आढ्यतरा है पाटलिपुत्र केभ्य तो निर्धार्यमाण कौन है यहाँ पर? पाटलिपुत्र है। तो पाटलिपुत्र से यहाँ पर भेद बतलाया जा रहा है।
किससे भेद बता रहा माथुर से। इसलिए पाटलिपुत्र वाची जो शब्द है, उससे यहाँ पर षष्ठी विभक्ति हो गई पंच विभक्ति हो गई। तो पंच विभक्ति होने से पाटलिपुत्र के भ्या आढ्यतरा ये प्रयोग बनता है। अगला सूत्र है, साधु निपुणाभ्याम अर्चायाम सप्तम्य प्रत्यय। साधु और निपुण शब्द, इनके योग में विद्यमान जो शब्द है, उसे सप्तमी होती है, किंतु एक शर्त है, प्रति का योग नहीं होना चाहिए, न तो प्रत्यय और अर्चा अर्थ में होगा, अर्थार्चा माने पूजा अर्थ में। तो मातिर, मातरि साधु निपुणो वा। अब यहाँ पर मातृ शब्द है, उसके योग में यहाँ पर जो है साधु शब्द और निपुण शब्द है, उनके योग में विद्यमान जो मातृ शब्द है, उसे षष्ठी विभक्ति का होगा। किस अर्थ में? साधु, अर्चा अर्चा मतलब प्रशंसा आदि अर्थ में। तो मातर साधु मातु निपुणो, यहाँ पर उसको सप्तमी विभक्ति होगी। किंतु और किसी दूसरे शब्द का प्रयोग किया जाएगा तो नहीं होगा। जैसे अर्चायाम किम निपुण राज्ञ वृत्त्या। यहाँ जो है, जो निपुण शब्द का जो प्रयोग किया गया है, वो पूजा अर्थ में नहीं है, अर्थात सम्मान अर्थ में नहीं है। ये केवल उसके मुख्यार्थ को बतलाया जा रहा है, इसलिए यहाँ पर षष्ठी विभक्ति तो हुई है, किंतु यहाँ पर सप्तमी नहीं हुई। यह तत्व कथने तात्पर्य, ये तत्व कथन अर्थात यादृशः अस्ति तादृशः कथ्यते। राज्ञः वृत्तिः निपुणः अस्ति, वास्तविकता निपुणः अस्ति। तो ये उस तस्य उसका कथन जो है तत्व कथन अर्थात जो सत्य कथन है, केवल प्रशंसा नहीं है। प्रशंसा का मतलब क्या होता है? अविद्यमान गुण संकीर्तनम प्रशंसा पदार्थ। जो गुण उसमें नहीं है उनको कहा जाए, और जो गुण है उनका कहा जाए तो यथार्थ कथन हो, तो प्रशंसा पदार्थ नहीं है। तो इसलिए यहाँ पर तत्व कथन में तात्पर्य होने से यहाँ षष्ठी विभक्ति तो हुई है, पर सप्तमी नहीं हुई। अप्रत्याधित वक्तव्य, अर्थात प्रति ही नहीं, प्रति के साथ और जो शब्द पढ़े जाते हैं उनके योग में भी वहां पर विभक्ति का बाधन होता है। तो साधु निपुण व मातरम प्रतिपरि अनुवा, तो प्रतिपरि अनु इनकी कर्मचनीय संज्ञा होती है, कर्मचनीय तृतीया से यहाँ पर द्वितीय विभक्ति थी, और यहाँ पर जो षष्ठी प्राप्त होती है उसको अप्रत्यादि वक्तव्य इस वार्तिक से उसका निषेध हो जाता है।
इसलिए यहाँ पर साधु निपुण के योग में भी मातृ शब्द से यहाँ पर षष्ठी विभक्ति नहीं हुई। प्रति प्रसितोत्सुकाभ्याम तृतीय च। प्रसिद्ध शब्द और उत्सुक शब्द के योग में विद्यमान जो प्रातिपदिक, उसे तृतीय विभक्ति होती है और चकार सप्तमी विभक्ति होती है। प्रसिता उत्सुको वा हरिणा हरौआ। तो प्रसिद्ध और उत्सुक के योग में विद्यमान प्रातिपदिक जो हरि, उससे जब तृतीय विभक्ति हो गई सूत्र के द्वारा तो हरिणा बन गया। और जब चकार सप्तमी भी हो गई तो हरो बन गया। इस तरह दोनों रूप इसके बनते हैं। नक्षत्रे च लुपि। नक्षत्रे प्रकृत्यर्थे यो लुप संज्ञा लुप्यमान से प्रत्यय अर्थ तत्र वर्तमाना तृतीय सप्तम्यस्त अधिकरणे। तो नक्षत्रवाची जो शब्द हो तो नक्षत्र प्रकृत्यर्थो यह लुप्य लुप संज्ञा लुप्यमान से प्रत्यय अर्थ, तस्मिन अर्थे यह वर्तमान शब्द भवति, नक्षत्रवाचक वाचक शब्द, तस्मात् तृतीया व्यक्ति भवति, सप्तमी व्यक्ति भवति अधिकरणे अर्थे। यथा मूलेन आवाहया देवी श्रवणेन विसर्जयत। इस स्थल में क्या है कि जो मूल शब्द है, श्रवण शब्द है, ये मूल शब्द और श्रवण शब्द दोनों नक्षत्रवाची हैं। और नक्षत्रवाची होने के साथ साथ ये क्या है? तो यहाँ क्या हुआ है कि मूल शब्द है और मूल शब्द का यहाँ तात्पर्य क्या है? तो तो यहाँ जो प्रत्यय हुआ है उसका लुक हुआ है। नक्षत्र कैसे हुआ है? तो यहाँ जो है मूलेन युक्त काल मूल होता है। तो एक सूत्र है नक्षत्र युक्ता काला। इस सूत्र से यहाँ पर जो है पुष्य शब्द से, श्रवण शब्द, मूल शब्द से, श्रवण शब्द से यहाँ अण प्रत्यय होता है और उसका लोप हो जाता है। एक सूत्र है लुब विशेष। तो नक्षत्र युक्ता काला है सूत्र से, मूले युक्ता काला, श्रवणे युक्ता काला, पुष्येण युक्ता काला इत्यादि अर्थ में नक्षत्र युक्त काला सूत्र से यहाँ पर षष्ठी विभक्ति होगी। ओ नारायण, यहाँ पर जो है अण प्रत्यय होता है और लुब विशेष इस सूत्र से उस अण का लुक हो जाता है। इसलिए नक्षत्र शब्दवाची जो यहाँ पर मूल शब्द है, ये मूल ऐसे ही रहता है, श्रवणी ऐसा ही रहता है। तो मूलेन आवाह्य देवी श्रवणेन विसर्जयति स्थल में भी यहाँ पर इस जो नक्षत्र, नक्षत्रे प्रकृत्यर्थ यो लुप संज्ञा लुपमान प्रत्ययार्थ तो लुपमान प्रत्ययार्थ कौन है यहाँ पर? सप्तम अर्थ है। उसमें वर्तमान यहाँ पर मूल शब्द है। उससे तृतीय व्यक्ति भी होगी और सप्तमी व्यक्ति होगी। जब तृतीय होगी तो मूलेन आवाह देवी श्रवणे विसर्जित और जब सप्तमी व्यक्ति होगी तो मूले आवाह्य देवी श्रवणे च विसर्जयेत। ऐसा इसका दोनों स्वरूप होता है। तो मूले श्रवणे दोनों अर्थ होते हैं। लुप की तो लुप क्यों होता है? पुष्ये शनि ही। यहाँ पर भी जो है लुप हुआ है। तो पुष्ये शनि लुप की पुष्ये शनि। तो नक्षत्रे प्रकृति लुप संज्ञा लुप मानस प्रत्यय तो यहाँ पर पुष्य शनि में लुपमान प्रत्यय का अर्थ नहीं है। यहाँ पुष्य में पुष्ये शनि, पुष्ये नक्षत्र शनि अस्ति, ये उसका मुख्य रूप से तात्पर्य होगा। फलता यहाँ जो कार्य होना चाहिए तो वो उसका लाभ इसको, इस प्रयोग को नहीं मिलेगा। अगला आपका जो प्रयोग है, सूत्र है, सप्तमी पंचम्यो कारक मध्य। ये सूत्र का अर्थ है शक्तिद्वय मध्य। यौ कालाध्वानौ ताभ्याम एते अस्ता। यहाँ पर शक्ति शब्द का अर्थ है कारक। शक्ति शब्द का अर्थ है कारक। शक्तिद्वय मध्य, कारक द्वय मध्य या विभक्ति द्वय मध्य। यहाँ पर पंचमी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति है। इन दोनों के मध्य में यौ कालाध्वानौ, जो कालवाची शब्द है और मार्गवाची शब्द है, ताभ्याम एते अस्ता, उनसे ये दोनों होते हैं। कौन होते हैं? षष्ठी और सप्तमी। तो नहीं, षष्ठी और पंच, सप्तमी और पंचमी दोनों होते हैं। अद्य भुक्त्वा अहम या अद्य भुक्त्वा अयम द्वहे द्वहयात्वा भोक्ता। तो यहाँ पर भुज धातु के योग में विद्यमान जो शब्द है, द्वह शब्द, उससे जब यहाँ पर सप्तमी विभक्ति होती है द्वहे, और जब पंचमी होती द्वहात दोनों रूप बनते हैं। इसी प्रकार कर्तृ शक्तियोर मध्य अयम काला, किसके किसके मध्य में है? कर्ता और कर्तृशक्तियों, कर्तृ कारक के मध्य में यह है। जैसे अद्य अयम भुक्त्वा, अद्य भुक्त्वा अयम द्वयद्वा भोक्ता। यहाँ कैसे दो कर्तृशक्ति है? तो कर शक्ति मध्य अयम काला, तो अद्य भुक्त्वा अयम द्वय द्वयाद्वा भोक्ता। तो एक कारक शक्ति का कथन होता है अयम इस शब्द से, एक का होता है भोक्ता इस शब्द से। तो दो कर्तृशक्तियों के मध्य में यहाँ पर कारक है। हाँ, इसी प्रकार यहस्थोयम क्रोशे क्रोशात्मा लक्ष्यम विद्ये।
यहाँ पर भी इह स्था स्वकीय स्थाने स्थित सन। क्रोशे क्रोशाद यहाँ पर अध्ववाची शब्द है, क्रोश शब्द है। उसको विकल्प से यहाँ पर षष्ठी और सप्तमी और सप्तमी विभक्ति हुई है और पंचमी विभक्ति हुई है। तो क्रोशे क्रोशाद लक्ष्य कर्तृकर्म शक्ति और मध्य यम देश। अयम देश कर्ता और कर्म शक्ति के मध्य। यह स्थ अयम क्रोशे क्रोशाद्वा लक्ष्यम विध्येत। क्रोशे क्रोशाद्वा यहाँ पर लक्ष्यम विध्येत। तो इस स्थल में ये जो कर्म है, कौन है? तो कर्म, कर्तृकर्म। तो अयम हो गया कर्ता और लक्ष्यम हो गया कर्म। इन दोनों को मध्य में यहाँ कौन है? क्रोशवाची शब्द है, मार्गवाची शब्द है। उससे यहाँ पर सप्तमी और षष्ठी व्यक्ति दोनों का नियमन होगा। तो अधिक शब्द से क्या उपलक्षित होगा? तो अधिक शब्देन योगे सप्तमी पंचम्यौ इष्येते। अधिक शब्द के योग में प्रातिपदिक से सप्तमी व्यक्ति का और पंचमी विभक्ति का दोनों का नियमन होता है। अगला सूत्र है आपका, जिसका यहाँ उल्लेख हो रहा है, तदस्मिन अधिकम इति दशांताड्डः इति यस्मादधिकम यस्य चे सर्वचनम तत्र सप्तमी इति च सूत्र निर्देशात लोके लोकाद्वा अधिका हरि। तो इन दोनों सूत्रों को निर्देश के आधार पर जो है अधिक शब्द के योग में सप्तमी भक्ति का और पंचमी भक्ति का दोनों का नियमन होता है, क्योंकि दोनों के स्वरूप उपस्थित होते हैं। प्रयोग है आपका तदस, तदस्मिन नदिकम इति दशांड इसे ड प्रत्यय होकर के दश शब्द बना हुआ है। यस्मादधिकम यश चे सर्वचनम इत्यादि यह जो सूत्र है, सूत्र के निर्देश होने से भी यहाँ पर अधिक शब्द के योग में पंचमी विभक्ति का भी होता है। तो पंचमी विभक्ति और सप्तमी विभक्ति का। तो पंचमी का उदाहरण अभी आया, अब ये सप्तमी का भी है। लोके लोकात्मा अधिका हरि, यहाँ पर लोकात ये पंचमी होता है, लोके सप्तमी होता है अधिक शब्द के योग में। तो इससे यहाँ लोके लोकात्मा ये दोनों विभक्तियों का नियमन होता है। अगला आपका जो सूत्र है वह अधिरीश्वरे। तो अधिरीश्वरे यह जो सूत्र है, यह क्या करता है कि स्व स्वामी भाव संबंध अधि ही कर्मवचनीय संज्ञा। स्वसमभाव का जो संबंध है, उस संबंध में विद्यमान जो अधि, उसकी कर्मवचनीय संज्ञा होती है। इसी प्रकार दूसरा सूत्र है, यस्माद अधिकम यश चेश्वर वचनम तत्र सप्तमी। तो यस्मात् अधिकम तो जिससे अधिक प्रतीति हो रही है। और जो अधिक प्रतीति हो रही है और साथ साथ में ईश्वर वचन, जो ईश्वर वचन है, वहाँ पर सप्तमी विभक्ति होती है उसके प्रयोग में। जैसे यहाँ पर अत्र कर्मचनीय युक्ते सप्तमी स्यात्, उपराधे हरे गुणा। तो यहाँ पर उपराधे हरि गुणा में यहाँ उप की कर्मवचनीय संज्ञा किस सूत्र से होती है? तो आप देखिए, द्वितीय विभक्ति में आप सीधे पहुंचिए और द्वितीय विभक्ति में वहाँ उप के विषय में बतलाया गया है। क्या बतलाया गया है उप के विषय में? क्योंकि जब कर्मवचनीय संज्ञा का प्रश्न उठा तो वहाँ जो है आपका जो उपशब्द है, उसकी कर्मवचनीय संज्ञा होती है। किस सूत्र से होती है? कर्मवचनीय संज्ञा उसकी तो उपोधिके च सूत्र से उसकी कर्मवचनीय संज्ञा होती है। अधिक और हीन दोनों देवता रहे तो उसकी कर्मवचनीय संज्ञा होती है। तो यहाँ पर भी यस्मात अधिकम, जहाँ अधिक अर्थ की प्रतीति हो रही है, ईश्वर वचन तो ईश्वर का वचन होता है, वहाँ पर प्रवचनीय संज्ञा होती है। जैसे उपराधे हरे गुणा में परार्धे जो है, उसके योग में विद्यमान कौन है यहाँ पर? उप है। तो यहाँ पर जो है, यस्मात अधिकम यश ईश्वर वचनम तो यस्मात अधिक तो ये क्या है कि यस्मात अधिकम, अर्थात जिससे वह अधिक है, अथवा यश ईश्वर, जो जो ईश्वर वाची हो, उनके सबके योग में विद्यमान जो सप्तमी है, उसके योग में जो जो है उपसर्ग है, उपसर्ग नहीं, उसको प्रादि कहेंगे, उसकी क्रमचनीय संज्ञा होती है। जैसे उपपराधे हरेर गुणा तो यहाँ उप के योग में विद्यमान प्रातिपदिक है हरि, उसके यहाँ पर षष्ठी व्यक्ति हो गई।
परार्धादधिका इत्यर्थ, अर्थात पर से परार्ध संख्या से अधिक का उनका जो है ब्रह्म कहा जा रहा है, भगवान हरि के गुण परार्ध है। तो ऐश्वर्यम तो स्वस्वामी भावाभ्याम पर्यायण सप्तमी। जहाँ ऐश्वर्य अर्थ रहेगा तो स्वस्वामी भाव में जहाँ पर्यायण वहाँ सप्तमी होगी, जैसे अधिभूमि रामा, अधिराम भू, दोनों तरह के प्रयोग होते हैं। तो यहाँ अधिकी क्रमचनीय संज्ञा होती है। अगला सूत्र है आपका सप्तमी सौंडई। सूत्र कहता है समास पक्षी तो रामाधीना अषडक्ष इत्यादि न ख। तो सप्तमी सौंडई में इस सूत्र में जो समास होता है तो उसमें जो है यहाँ पर रामाधीना सूत्र में यहाँ पर रामाधि शब्द से अषडक्ष इत्यादि सूत्र से यहाँ पर ख प्रत्यय होता है। ख प्रत्यय होकर के जो है इसका रामाधीना ये प्रयोग बनेगा। अषडक्ष इति ख, यहाँ पर राम पूर्वक का जो अधि है उसका अडक्ष इत्यादि सूत्र से यहाँ पर ख उसको ख प्रत्यय होगा और खा को इन आदेश होकर के रामाधीना यह शब्द बनता है। विभाषा क्री अग्नि करोति करोतो प्राक संज्ञा वा स्यात् ईश्वर अर्थ है। तो अपि अधि अधि करोतो प्राक संज्ञा वा स्यात्, अर्थात क्री धातु के योग में जो अधि है उसकी कर्मचनीय संज्ञा होती है। यत्र यदत्र माम अधिकरिष्यति विनियोक्ष्यते इत्यर्थः। तो इस प्रकार यहाँ अधि की जो है कर्मचनीय संज्ञा होगी। अधि करो तो प्राग संज्ञा साथ ईश्वर के अर्थ में प्रयोग यहाँ पर है यदत्र माम अधिकरिष्यति। तो यहाँ पर माम में यहाँ पर अधिक योग में माम में यहाँ पर द्वितीय अभिव्यक्ति हो गई है। तो यदत्र माम अधिकरिष्यति अर्थात विनियोग इत्यर्थ। यह विनियोक्तु ईश्वरत्व गम्यते, जो विनियोक्ता है उसका ईश्वरत्व यहाँ गम्यमान हो रहा है अधि के द्वारा। अगतित्वात् चोदात्विति निघातो नमः। चूंकि यहाँ पर कर्मचनीय संज्ञा हुई है तो कर्मचनीय संज्ञा से गति संज्ञा का बाद होने के कारण यहाँ इसको निपात निघात नहीं होगा, निघात माने सर्वानुदात वो नहीं होगा। तो इस तरह से ये सप्तमी विभक्ति का पूरा विचार हुआ है और इसी विचार के साथ साथ हम संपूर्ण पहले सप्तमी विभक्ति का और इसके बाद कारक प्रकरण का सबका एक अवलोकन करेंगे और उसके पश्चात तब फिर हम अगले प्रकरण में हम लोग प्रवेश करेंगे। सप्तमी विभक्ति के विषय में जैसे आप सबने अध्ययन किया, कि सप्तमी विभक्ति जो है वो अधिकरण में होती है और अधिकरण को बतलाने वाला सूत्र कौन है? तो आधारोधिकरणम है। जो आधार है उसकी ऐसा जो कारक उसकी अधिकरण संज्ञा होती है, किंतु आधार बनेगा कैसे? कर्ता और कर्म के द्वारा ही आधार बनता है। तो कर्ता और कर्म के द्वारा जब आधार बनेगा तभी उसकी अधिकरण संज्ञा होगी। वाक्यपदी में भी कहा गया है, कर्तृकर्म व्यवहिताम असाक्षाधारयत क्रियाम उपकुर्वत क्रिया सिद्धौ शास्त्रेधिकरणम स्मृतम। अर्थात जो कर्ता और कर्म के व्यवधान को सहता हुआ सहिताम असाक्षात धारण, जो साक्षात क्रिया का धारण है, साक्षात क्रिया में अन्वय नहीं होता है, किंतु परंपरा क्रिया में अन्वय होता है। और क्रिया सिद्ध उपकुर्वन, जो क्रिया की सिद्धि में सर्वथा उपकारक है, तो शास्त्रेधिकरण स्मृतम, शास्त्र में उसको अधिकरण कहा गया है। तो ये अधिकरण की परिभाषा, और जैसे हमने बताया था अधिकरण आपके तीन प्रकार के होते हैं, औपश्लेषिक, वैषयिक और व्यापक, तीन प्रकार के। तो जिसके साथ आधे का एक देशीय संयोग हो वो औपश्लेषिक आधार, जैसे उपसमीपे श्लेषा संयोगा उपश्लेषा, उपश्लेषा संयोग आदि संबंध, और उपश्लेषे निर्वृत्तम औपश्लेषिका। इसी प्रकार विषय अर्थात प्रतिपाद्य अर्थ से संबंधित जो आधार वो वैश्विक आधार होगा। जैसे विषय, विषय प्रतिपाद्य अर्थ, विषय कौन का मतलब प्रतिपाद्य अर्थ, और विषयेण निर्वृत्तम, निर्वृत्ता इति वैषयिका, विषय शब्द से अण प्रत्यय हो, ठक प्रत्यय हुआ, वैषयिक बना वैषयिक। और इसी प्रकार जो अपने आधे को पूर्णतया व्याप्त करके स्थित हो, अभिव्यापनोति अभिव्यापक आधार, उसको अभिव्यापक आधार कहते हैं। वह जो है संपूर्ण आधे के प्रत्येक अवयव को व्याप्त करके और इसका स्वरूप बनता है। तो इस तरह से ये तीन आधार हमारे सामने उपस्थित होते हैं। तीनों के यहाँ इन्होंने जैसा आप लोगों ने पढ़ा, इनके सबके उदाहरण हैं। जैसे यहाँ औपश्लेषिक का उदाहरण कटे आस्ते, वैषयिक का अर्थात स्थाल्याम पचति, नहीं स्थाल्याम पचति भी ये भी औपश्लेषिक का आधार है। वैषयिक का आधार है मोक्ष इच्छा अस्ति, क्योंकि इच्छा ज्ञान प्रयत्न इन्हीं का विषय सा संबंध से भी इनकी स्थिति बनती है। और अभिव्यापक का मतलब है सर्वा सर्वावय व्याप्त आधार, व्याप्त आधार, जैसे सर्वस्मिन आत्मा अस्ति। तो यहाँ पर आत्मा जो है संपूर्ण में व्याप्त करके रहता है। इस कारण से यहाँ पर जो है सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। और ये सप्तमी जो यहाँ पर क्या है तो ये सर्वस्मिन आत्मा अस्ति या स्थाल्याम पचति इत्यादि जहाँ स्थाल्याम पचति में वहाँ पर वैषयिक जो है वो अनुवादक है यहाँ। उसी तरह से यहाँ पर मोक्षे शास्त्र वैषयिक यहाँ पर स्थिति बनती है। तो इस तरह से ये प्रयोग आपको बतलाया गया। और इसके बाद दूरा, दूरार्थक शब्द, अंतिकार्थक शब्द के विषय में जो दूरार्थक शब्द से और जो है अंतिकार्थक शब्द से षष्ठी सप्तमी विभक्ति का नियमन करते हैं दूरे अंतिक इत्यादि रूप में। और इसके पश्चात जो है निमित्त शब्द की व्याख्या की गई। चरण द्वीप हंति दंत हंत कुजर यहाँ पर नित्य तात्कर्म योग सूत्र से यहाँ इसको सप्तमी विभक्ति का नियमन करते हैं। और इसी तरह से जो हेतु तृतीया है, उसका भी उल्लेख हुआ। और अगला सूत्र जो आपके सामने उपस्थित हो रहा है, यस्य च भावेन भाव लक्षण अर्थात यस्य च भावेन। यस्य भावेन का तात्पर्य क्या है? यस्य क्रियया क्रियांतरम लक्ष्यते। ते तो तेन तो उसी क्रिया से जहाँ पर क्रियांतर का भान हो रहा हो तो उससे वहाँ पर सप्तमी का विधान हुआ, ये इसका उल्लेख हुआ। फिर अरणाम कर्तृत्व अरणाम कर्तृत्व तद्विपरीत्य से यहाँ पर कर्तृत्व अकर्तृत्व को दोनों स्थल में सप्तमी का विधान का उल्लेख हुआ है। और इसके पश्चात आप जो है वो षष्ठी चानादरे से यहाँ पर षष्ठी और अनादर अर्थ में दोनों का विधान है। स्वामी इत्यादि सूत्र से अधिपति इत्यादि के योग में विद्यमान जो प्रातिपदिक है उससे षष्ठी का, सप्तमी का और षष्ठी का। आयुक्त और कुशल जिसकी व्याख्या हमने की थी, आयुक्त का मतलब क्या है, कुशल का मतलब क्या है, तो दोनों आसेवायम। आसेवा अर्थ का वहाँ पर जहाँ औत्सुक्य हो, तात्पर्य अर्थ हो, उस समय इनसे षष्ठी विभक्ति का, सप्तमी विभक्ति का नियमन होता है। इस तरह से तस् निर्धारण के विषय बतलाया गया। पंचमी विभक्ति ये भी निर्धारण अर्थ में लगता है। साधिनुपणाभ्याम अर्चायाम सप्तम्य प्रते यहाँ पर अर्चा अर्थ को लेकर के, इसी तरह से प्रसिद्ध उत्सुक अर्थ को लेकर के यहाँ पर भी तृतीय विभक्ति का नियमन होता है। नक्षत्रे चल्लुपी नक्षत्र, नक्षत्रे प्रकृति लुप संज्ञा लुप मानस प्रत्यय अर्थ, तत्र वर्तमाना तृतीय सप्तमी से यह सब बतलाया गया। यहाँ पर लोग है जिसका जो है आपका मूले नावाहे देवी इत्यादि के रूप आया। और इसी तरह से आपका जो है सप्तमी पंचम कारक मध्य का रूप आया। अधिरीश्वरे से यहाँ पर जो है वो जो उपपद विभक्ति है उसका, उपपद विभक्ति में भी जो यहाँ पर कर्मवचनीय गयो कर्मवचनीय से संबंधी जो है द्वितीय विभक्ति में और सप्तमी विभक्ति में विशेष रूप से आया है। बीच बीच में अन्य स्थलों पर भी इसका स्वरूप प्रदर्शित होता है। और इसके अनंतर जो है वो बीच में अनेक आवश्यक शब्दों का उल्लेख हुआ है और अधिक विभाषा क्रिय सूत्र के द्वारा यहाँ से भी अधिक की क्री धातु के योग में प्रवचनी संज्ञा का विधान होता है, जैसे माम अधिकरिष्यति। तो इस विग्रह में जो है तो यदत्र माम अधिकरिष्यति विनियोग इत्यर्थ। तो यहाँ विनियोक्ता जो है उसका ईश्वरत्व यहाँ पर गम्यमान हो रहा है प्रयोग से, जबकि वो उसकी गति संज्ञा नहीं है। तो गति संज्ञा न होने के कारण तिंग चोदात्तवती सूत्र से इसको सर्वानुदात्त का विधान नहीं होता है। तो ये सब चीज़ें आप लोगों को बतलाया गया है। अब हम लोग थोड़ा सा एक सामान्य सा उल्लेख करते हैं। जैसे आप लोगों ने प्रथमा विभक्ति का ज्ञान किया, प्रथमा विभक्ति के दो स्वरूप आपके सामने हैं, एक प्रथमा विभक्ति का और एक संबोधन प्रथमा का। प्रथमा विभक्ति में आपने प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र प्रथमा से उनसे तत्त स्वरूपों का प्रातिपदिकार्थ मात्र में, लिंग मात्र में, परिमाण मात्र में, वचन मात्र में प्रथम विभक्ति का ज्ञान किया। संबोधने च सूत्र से संबोधनाधिक्य होने पर संबोधन का जो मुख्य स्वरूप है वो आपको बतलाया गया कि अभिमुखीकरण ही उसका मुख्य होता है। शेष उसका जो है अभिमुखीकरण रूप जो क्रिया का स्वरूप उसी में अन्वय होगा और जो अन्य क्रिया उसके साथ उसका अन्वय नहीं होगा। इसके बाद द्वितीय विभक्ति है कारके, जिसमें कारक को सर्वप्रथम रखा गया और प्रथम जो कारक है वो कर्तव्य स्तंभ कर्म, उसमें कर्म की व्याख्या है और यह कर्म के वाचक के रूप में अनेक सूत्र उपस्थित होते हैं। जैसे यहाँ पर द्वितीय विभक्ति के लिए कर्मणि द्वितीय है और भी जो है वहाँ पर द्वितीय विभक्ति का नियमन करने वाले अनेक सूत्र उपस्थित होते हैं जिनका पूरा विचार होता है। सामान्य इसमें जो मुख्य रूप से आपके सामने यहाँ पर कर्म उपस्थित होते हैं, प्रथम ईप्सित कर्म, दूसरा अनीप्सित कर्म, ईप्सिततम कर्म और अनीप्सित कर्म।
और जो तीसरा है, वो है अकथित कर्म। तो ऐसे कई प्रकार के कर्म का, कई प्रकार के जो है वो करण का, अपाद, संप्रदान का, अपादान इत्यादि का सबका श्रेष्ठ विचार जितना अत्यंत आवश्यक है, आपको द्वितीय विभक्ति में हुआ, इस प्रकार तृतीय विभक्ति में, चतुर्थी विभक्ति में, पंचमी विभक्ति में, षष्ठी, सप्तमी, सभी विभक्तियों पर विचार हम लोगों ने किया, उनको जाना और साथ साथ में ये कारक प्रकरण का ये ग्रंथ भी इसमें टीका सहित हमने इसको निकाला था और ये जो है, ये चौखम्बा संस्कृत पुस्तकालय से निकला हुआ भी है और जिस किसी को आवश्यक होगा तो इसको वहाँ से मंगा भी सकते हैं। और इसमें प्रयास किया गया कि सरल रीति से जो सभी विद्यार्थियों को समझ में आए, उसको हिंदी टीका के द्वारा इसको व्यवस्थित किया गया है सभी छात्रों के हित की दृष्टि से। तो इसका भी ज्ञान कर सकते हैं। इसमें संपूर्ण प्रश्नों को उठा करके और उसका समाधान करने का प्रयास हुआ है। तो इस तरह से हम लोगों ने आज संपूर्ण कारक प्रकरण का ज्ञान किया और कल से फिर से हम लोग लघु सिद्धांत कौमुदी के जो है समास प्रकरण आदि में हम लोग प्रवेश करेंगे, उनका ज्ञान करेंगे। समास के विषय में जैसा आप लोगों ने समझा है, समास के कई प्रकार हैं, कई स्वरूप हैं। समास शब्द का क्या अर्थ है, समास के भेद कैसे होते हैं, समास के भेद करने का तरीका क्या है, क्या वो समास के लक्षण वहाँ घटते हैं कि नहीं घटते हैं, समास में वहाँ पर शक्ति माननी चाहिए कि नहीं माननी चाहिए, इन सब का उल्लेख दूसरे समास करने की आवश्यकता क्या है, इस पर हम लोग कल विशद रूप से चर्चा करेंगे। क्योंकि आज का विषय यहीं पर पूर्ण होता है और दूसरा विषय आरंभ करने से उसका जो है अधूरापन होगा, इसलिए आज हम लोग आज थोड़ा शीघ्र ही आज यहीं पर इस ज्ञान सत्र की पूर्णता प्रदान करते हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय तो संस्कृतम, जय तो भारतम।